Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का, जो हमने अपने चैप्टर की शुरुआत की थी जिसका नाम है chapter number five acid bases and salt. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता था, फर्स्ट लेक्चर में हमने चैप्टर की शुरुआत की थी एंड वो चैप्टर में हमने देखा था फर्स्ट लेक्चर में कि क्या होता है एसिड, क्या होता है बेस। बेसिक तौर पे आपको बताया था कि किस प्रकार आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। एक तो लिटमस पेपर से बताया था और दूसरा बताया था कि कैसे आप अरेनियस थियरी जो था उसके हिसाब से कैसे एसिड और बेस को आइडेंटिफाई कर पाओगे। क्यों फिर उसके हिसाब से रिएक्शंस देखा हमने कि कैसे डिसोसिएशन होता है, ये सभी चीज हमने देखा था दोस्तों। तो आज उसी को बढ़ाते हुए दोस्तों एसिड एंड बेसिस का एक टॉपिक हम लोग को पढ़ना है, जो कि एक क्लासिफिकेशन, यानी कि जो एसिड्स होते हैं, बेसिस होते हैं, उनका क्या क्लासिफिकेशन होता है। तो बेसिकली हमें क्या पढ़ना है, उनका क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो हेडिंग डाल देते हैं हम लोग, classification of acids and bases. ठीक है ना, एसिड और बेसिस का हम लोग क्या करने वाले हैं यहाँ पे, क्लासिफिकेशन देखने वाले हैं। तो क्लासिफिकेशन की अगर बात करें तो बहुत सारे टाइप के एसिड होते हैं, बहुत सारे टाइप के बेस होते हैं, लेकिन वो टाइप्स कैसे पढ़ने हैं यहाँ पे, एक टाइप ऐसा पढ़ना है कि एसिड या फिर बेस होगा स्ट्रॉन्ग, यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस। और एक क्लासिफिकेशन ऐसा पढ़ना है कि जो बेस होगा या तो वो स्ट्रॉन्ग होगा या तो वीक होगा, तो यानी कि स्ट्रॉन्ग बेस या फिर वीक बेस। तो एग्जैक्टली ये क्या होते हैं ये हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं स्ट्रॉन्ग एसिड। स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब क्या होता है, ठीक है, ओके। तो स्ट्रॉन्ग एसिड, पहली बात तो एसिड का मतलब मैंने आपको कल बताया था कि व्हेनेवर ऑन डिसोसिएशन, यानी कि कोई भी सब्सटेंस को जब हम पानी में डालते हैं, डिसोसिएशन करते हैं, तो उसमें H प्लस आयन जब दिखता है तो वो क्या होता है, एसिड होता है। लेकिन ये स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है कि जब भी हम लोग उसको पानी में डिसॉल्व करते हैं ना, तो स्ट्रॉन्ग एसिड जब डिसोसिएट करता है तो वो ऑलमोस्ट कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाता है, यानी कि पूरा का पूरा पानी में जाके वो क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। एंड जो भी रिजल्ट मिलता है जब अलग हो जाता है, उसके अंदर पूरा डिसॉल्व हो गया, अलग हो जाता है, तो उसके अंदर से हमें क्या मिलता है, H प्लस आयन, यानी कि आपका हाइड्रोजन आयन, जैसे मैंने आपको कल बताया था H प्लस आयन जो है उसके अंदर से मिलता है, एंड जो कंसर्न्ड एसिडिक रेडिकल है वो मिलता है। तो हम लोग क्या बोलेंगे उस चीज को, स्ट्रॉन्ग एसिड। यानी कि एक चीज याद रखना है कि स्ट्रॉन्ग एसिड में क्या होगा कि पूरा का पूरा पानी में वो डिसोसिएट हो जाएगा, पूरा डिसॉल्व हो जाएगा, डिसोसिएट हो जाएगा, एंड उसके अंदर से आपका H plus strong acidic radical जो है वो निकल के बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो इसी टाइप के एसिड को हम लोग बोलते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड। एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं, एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको एग्जांपल्स लिख के देता हूं। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड की बात करें, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कल के दिन, HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड माना जाता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं हाइड्रोजन ब्रोमाइड यानी कि HBr, ठीक है, तो ये भी एक बहुत ही ज्यादा important acid and strong acid है। एक और एसिड होता है जिसको बोलते हैं हम लोग नाइट्रिक एसिड HNO3, ठीक है ना, एच एन ओ थ्री यानी हाइड्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन का तीन, यानी कि नाइट्रिक एसिड बोला जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एसिड्स है, ये आपको याद रख लेने हैं, ठीक है, क्योंकि आपको एग्जाम में अगर पूछेगा तो एग्जाम्पल जरूर लिखना स्ट्रॉन्ग एसिड का या फिर जो भी टाइप का एसिड पूछेगा, ठीक है। तो सेकंड बात कर लेंगे स्ट्रॉन्ग एसिड, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक यानी कि अगला टाइप का एसिड। तो एक स्ट्रॉन्ग एसिड होगा तो एक एसिड होगा वीक, यानी वीक एसिड। तो वीक एसिड का मतलब क्या होता है ये हम जानने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब हम लोग वो एसिड को पानी में जब डिसॉल्व करते हैं दोस्तों, तो पानी में डिसॉल्व करने के बाद वो पूरा कंप्लीटली डिसोशिएट नहीं होता है। स्ट्रॉन्ग एसिड क्या हो रहा था, पूरा का पूरा घुल जा रहा था पानी में, पूरा डिसोशिएट हो रहा था, सेपरेट हो जा रहा था, उसके आयंस जो है सेपरेट हो जा रहे थे। लेकिन यहाँ पे जो वीक एसिड होगा, जो सब्सटेंस होगा, उसको हम पानी में जब डिसोशिएट करेंगे, डिसॉल्व करेंगे, तो वो पूरा डिसोशिएट नहीं होगा कंप्लीटली, और भले ही उसके अंदर एच प्लस आयन निकलेगा, एच प्लस आयन निकलेगा, लेकिन पूरा कंप्लीटली डिसॉल्व नहीं होगा, पूरा कंप्लीटली डिसोशिएट नहीं होगा, और उसके अंदर जो कंसर्न्ड एसिडिक रेडिकल रहेगा वो बहुत ही छोटा अमाउंट में मिलेगा। यानी कि इसमें H प्लस जो मिल रहा था वो बहुत ही ज्यादा अमाउंट में मिल रहा था, इसमें जो एसिडिक रेडिकल यानी H प्लस निकलेगा वो बहुत ही कम तादाद में निकलेगा, बहुत ही कम अमाउंट में निकलेगा। इसीलिए ये वीक एसिड को ना एक और नाम से जाना जाता है, अनडिसोशिएटेड। अनडिसोशिएटेड मतलब कंप्लीटली डिसोसिएशन नहीं हो रहा है, दैट्स वाई ये क्या है, वीक एसिड है, ठीक है। तो एग्जांपल्स अगर मैं बात करूं वीक एसिड का, एक है H two O C O three यानी कि हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है ना, एच टू सी ओ थ्री जो होता है ये एक एसिड है। फिर एक होता है आपका एसिडिक एसिड, ठीक है ना, C H three C double O H, ये आपको पता ही होगा, एसिडिक एसिड बोलते हैं इसको, बोलते हैं विनेगर, कॉमन लैंग्वेज में विनेगर जो आप खाते हो ना दोस्तों, चाइनीज वगैरह में भी डालते हैं, अचार बनाने के लिए विनेगर यूज होता है। तो ये विनेगर एक एसिड होता है, लेकिन वो कौन सा एसिड है, वीक एसिड है, C H three C double O H उसका फॉर्मूला होता है, करेक्ट है। तो आपको ये चीज उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा क्या होता है स्ट्रॉन्ग एसिड, क्या होता है वीक एसिड। ओके, अब अगला बात करें अगर classification of acid and base की, तो एसिड हमने देख लिया कि स्ट्रॉन्ग एसिड क्या है, वीक एसिड क्या है। वैसे ही हम बात करेंगे कि स्ट्रॉन्ग बेस क्या है और वीक बेस क्या है। तो सबसे पहले स्ट्रॉन्ग बेस, ठीक है, तो स्ट्रॉन्ग बेस की बात करेंगे तो सबसे पहले स्ट्रॉन्ग बेस के पहले वापस से बेस का डेफिनेशन अगर मैं बता दूं according to the Arrhenius theory, क्या बोलता है बेस का डेफिनेशन कि जब भी कोई सब्सटेंस को हम लोग पानी में डिसॉल्व करते हैं, उसका डिसोसिएशन कंप्लीटली होने के बाद उसमें से अगर OH माइनस आयन यानी कि ये वाला OH माइनस आयन जो है निकलता है डिसोसिएट होने के बाद, तो उस चीज को हम लोग बेस बोलते हैं, करेक्ट है। तो वैसे ही स्ट्रॉन्ग बेस का मतलब क्या हो जाएगा कि यहां पे कि जब भी हम लोग उस चीज को पानी में डिसॉल्व करेंगे तो स्ट्रॉन्ग बेस जो होता है वो फिर से क्या हो जाएगा, कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाएगा। जैसे कि स्ट्रॉन्ग एसिड हो रहा था कंप्लीटली डिसोसिएट, वैसे ही स्ट्रॉन्ग बेस भी सेम उसी प्रकार कंप्लीटली पानी में घुल जाएगा, पानी में डिसोसिएट हो जाएगा एंड उसमें से आपका OH माइनस आयन जो है बहुत ही बहुत ही ज्यादा तादाद में निकलेगा, बहुत ही ज्यादा अमाउंट में निकलेगा OH माइनस आयन एंड ऐसे टाइप के बेस को हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रॉन्ग बेस। क्लियर है दोस्तों? तो इसके एग्जांपल्स भी लर्न कर लेते हैं, याद कर लेते हैं। तो स्ट्रॉन्ग बेस के एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं, सबसे स्ट्रॉन्ग बेस माना जाता है दोस्तों वो है सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी NaOH। फिर इसके अलावा भी होता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड KOH। ये आपको ये सब चीजें याद रखनी है, क्लियर है। अब बात कर लेते हैं हमारे चौथे टाइप के बेस की, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, वीक बेस। स्ट्रॉन्ग बेस आपने समझ लिया, वैसे यहाँ पे वीक बेस है। तो वीक बेस क्या होता है इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सेम जब भी हम लोग वीक बेस को जब पानी में उसको डिसॉल्व करते हैं तो फिर से ये क्या हो जाएगा, पानी में कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होगा, ठीक है। डिफरेंस पता चल गया ना, अभी सिंपल है। स्ट्रॉन्ग कब होगा, जब वो पानी में डिसोसिएट कंप्लीटली होगा तो वो स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर स्ट्रॉन्ग बेस होगा। पानी में अगर कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं हो रहा है, भले ही उसमें से OH माइनस आयन निकल रहे हैं लेकिन बहुत ही कम अमाउंट में निकल रहे हैं, तो ऐसे टाइप के बेस को हम लोग क्या बोलेंगे, वीक बेस बोलेंगे। क्लियर है। एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें आ जाता है आपका again that is NH4OH, यानी कि आपका ammonium hydroxide, NH4OH, this is the one example of weak base, जो कि होता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो ये एक ऐसा बेस होता है जो बहुत ही वीक होता है। क्लियर है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। एंड लास्ट एक और चीज है जिसको हम लोग बोलते हैं अल्कली। तो अल्कली का बेसिक मीनिंग तो बेस ही होता है, लेकिन इसका एक और मीनिंग यहाँ पे दिया हुआ है अल्कली का। तो अगर कोई भी चीज अल्कली है कैसे पता चलेगा, क्या है उसका डेफिनेशन, अगर मैं बात करूं तो जब बेस जो होते हैं ना एकदम हाईली सोल्यूबल हो जाते हैं, मतलब जो भी बेस, जो भी बेस चाहे वो स्ट्रांग हो चाहे वो वीक हो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो बेस होना, सॉरी वो बेस होना चाहिए। तो अगर कोई भी बेस यहां पे कंप्लीटली सॉल्यूबल हो रहा है, यानी कि बहुत ज्यादा हाईली सॉल्यूबल है, आराम से सॉल्यूबल हो रहा है पानी के अंदर, तो ऐसे टाइप के बेस को हम लोग क्या बोलेंगे, अल्कली बोलेंगे। एग्जांपल्स की बात करें तो सेम इसमें भी आ जाएगा आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो बेसिकली ये कुछ अलग चीज है लेकिन है सेम ही। देखोगे आप तो स्ट्रॉन्ग बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड था, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो इन शॉर्ट स्ट्रॉन्ग बेस क्या हो रहा था, एक तरीके से कंप्लीटली डिसॉल्व हो रहा था, हाईली डिसॉल्व हो रहा था, तो आप एक तरीके से बोल सकते हो strong base is nothing but alkali, ठीक है। लेकिन अगर अल्कली का डेफिनेशन पूछता है तो आप क्या लिखोगे कि the base which is highly soluble in water is called as the alkali. बस इतना आप बोल दोगे तो आपका डेफिनेशन हो जाएगा। Sodium hydroxide, potassium hydroxide is the formula for that, example for that, तो ये आप लिख सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं एक और छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है बेसिसिटी और एसिडिटी। सभी ने एसिडिटी का तो नाम सुना ही होगा, अरे यार एसिडिटी हो गया, but that acidity is different thing, ठीक है, उसको हम लोग कभी और चर्चा करेंगे, वो biological point of view acidity है। लेकिन यहाँ पे बेसिसिटी ऑफ एसिड और एसिडिटी ऑफ बेसिस, ये दो टॉपिक है, ये हम लोग को पढ़ना है, तो इसको भी मैं बता देता हूं, फिर हम जाएंगे हमारे सीधा अगले टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो सबसे पहले इसको मैं रफ कर लेता हूं, ओके, ध्यान से देखिएगा। ओके, तो आप जैसे मैंने बोला कि हमारा जो अगला टॉपिक है वो है आपका एसिडिटी, एसिडिटी या फिर बेसिसिटी, ठीक है, एसिडिटी या फिर बेसिसिटी। तो इसमें हम लोग सबसे पहले जो बात करने वाले हैं दोस्तों वो है आपका बेसिसिटी ऑफ एसिड, ठीक है। दो चीज पढ़ना है, एक पढ़ना है बेसिसिटी ऑफ एसिड्स, ठीक है। एंड एक और चीज पढ़ना है इसमें, acidity of base, acidity of base. तो आप देखोगे थोड़ा सा यूनिक टॉपिक भी आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ये है बेसिसिटी लेकिन एसिड का, ये है एसिडिटी लेकिन बेस का। तो ये एग्जैक्टली क्या होते हैं इसको हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। ये बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही सुंदर टॉपिक है जो कि आपको एग्जाम में अक्सर पूछता है। तो अगर हम बात करें बेसिसिटी ऑफ एसिड की, यानी कि the number of H plus ion जो कि हमें मिलता है जब हम लोग उस पर्टिकुलर सब्सटेंस को पानी में डिसॉल्व करते हैं, यानी कि डिसोसिएशन होने के बाद। तो जब भी कोई भी सब्सटेंस जब डिसोसिएट होती है तो हमें जो H प्लस आयन जितने नंबर्स में मिलते हैं ना एक मॉलिक्यूल के अंदर, एक एसिड के अंदर, एक मॉलिक्यूल के अंदर, तो उसका हम लोग क्या बोलेंगे, उसको उसका बोलेंगे बेसिसिटी, ठीक है। That is the number of H plus ion, जितना भी number of H plus ion हमें मिलते हैं, ठीक है ना, कितना भी हम लोग को H प्लस आयन किसी भी एसिड के अंदर, किसी भी एसिड के अंदर जितने number of H plus ion मिलते हैं उस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, उसका बेसिसिटी, ठीक है, ओके। वैसे एसिडिटी ऑफ बेस क्या रहेगा कि जितने भी नंबर ऑफ, जितने भी number of OH minus ion मिलेंगे, किस में मिलेंगे, बेसिस के अंदर, वो चीज उसका डिटरमाइन करेगा कि कितना वो बेस का एसिडिटी है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये छोटा सा टॉपिक था, बहुत ही सुंदर एंड स्वीट टॉपिक था, इसमें कोई भी आपको परेशानी नहीं हुई होगी। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ जो कि हमारा आज के इस लेक्चर का आखिरी टॉपिक है, जिसका नाम है कंसंट्रेशन। एंड कंसंट्रेशन में ही आपको मैं कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो कि आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ध्यान से देखना, थोड़ा सा ही छोटा सा टॉपिक रह गया तो उसको भी कवर कर लेते हैं, फिर आज का लेक्चर की स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, हर एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ओके, हेडिंग डाल देते हैं, क्या है हेडिंग हमारा, कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। एक्चुअली कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं लेकिन पढ़ते इसको कंसंट्रेशन है, ठीक है। तो आप प्रोनाउंसिएशन कैसे भी कर सकते हो, कोई परेशानी नहीं होगी उसके लिए। प्रोनाउंसिएशन का मार्क्स नहीं मिलता है, पहले मैं बता दूं आपको, लिखने का मार्क्स मिलता है, आपका एग्जाम रिटर्न होता है, तो that is a different thing. लेकिन बोलने के लिए कंसंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन जो आपको बोलना है आप बोल सकते हो, ठीक है। तो कंसंट्रेशन या फिर कॉन्सेंट्रेशन जो होता है किस चीज का होता है दोस्तों, एसिड या फिर बेस का, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बेसिक मीनिंग बताता हूं कि क्या होता है कंसंट्रेशन। अब जैसे कि एग्जाम्पल लेता हूं मैं कि कंसंट्रेशन का मतलब होता है गाढ़ापन। गाढ़ापन मतलब क्या होता है, कितना थिक है वो चीज, कितना पतला है या फिर कितना थिक है, लेकिन क्या लिक्विड। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैं समझाता हूं, आप एक ग्लास पानी ले लो, ठीक है, माफ कीजिएगा, ठीक है, हाँ, आप एक क्या कर रहे हो, एक ग्लास पानी ले रहे हो, ठीक है। ट्रांसपेरेंट ग्लास ले लोगे थोड़ा अच्छा रहेगा दिखने में आपको, लाइक दूर ट्रांसपेरेंट रहेगा तो आर पार दिखेगा ना। तो एक ट्रांसपेरेंट ग्लास ले लो, उसमें आप क्या करो, एक ग्लास पानी ले लो, ठीक है ना, एक ग्लास पूरा भर के नहीं, थोड़ा सा कम, हाफ ग्लास से थोड़ा सा ज्यादा पानी ले लो। अब वो पानी के अंदर आप क्या कर लो, एक चम्मच शक्कर डाल दो, एक चम्मच शक्कर डाल दो और उसको पूरा घोल दो, चम्मच से उसको पूरा घोल दो, डिसॉल्व कर दो, पूरा शक्कर उसके अंदर घुल जाना चाहिए। और उसको चख के देखना, उसको टेस्ट करके देखना आपको कैसा लगेगा, मीठा लगेगा, करेक्ट है। सेम उतना ही एक और ग्लास ले लो, उतना ही पानी रखो उसमें, और उसमें इस बार दस चम्मच शक्कर डाल दो। उतने ही ग्लास के अंदर क्या करो, दस चम्मच शक्कर डालो और उसको तब तक घोलते रहो घोलते रहो जब तक वो शक्कर पूरा डिसॉल्व ना हो पाए, एंड उसको फिर टेस्ट करो। तो दोनों के टेस्ट में आपको कुछ फर्क दिखाई देगा, करेक्ट है। ऑब्वियसली जो एक चम्मच डाला वो थोड़ा कम मीठा होगा, जिसमें दस चम्मच शक्कर डाला वो ज्यादा मीठा होगा। तो यही चीज मैं बता रहा हूं कि कंसंट्रेशन का मतलब होता है the amount of solute present in the solvent. Solvent क्या है यहां पे? लिक्विड यानी पानी। सॉल्यूट क्या है मेरा यहां पे? एक तरीके से शक्कर। तो कुछ भी हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि वो शक्कर का एग्जांपल तो मैंने आपको जस्ट समझाने के लिए दिया। तो मैं इन शॉर्ट बोल सकता हूं, क्या बोल रहा हूं दोस्तों ध्यान से देखना कि the amount of solute, the amount of solute present in in solvent, the amount of solute present in solvent is called is called its concentration. यानी कि किसी भी चीज का कंसंट्रेशन निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, बस कितना अमाउंट ऑफ उसमें सॉल्यूट प्रेजेंट है, कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट हमने डाला है उस सॉल्यूशन के अंदर, उस सॉल्वेंट के अंदर, ताकि वो जो सॉल्यूशन बनेगा ना, सॉल्यूशन जो बनेगा उसका वो कंसंट्रेशन डिटरमाइन हो जाए। यानी कि अगर मैं दो कंपेयर करूंगा, एक ग्लास में एक चम्मच पानी, ए, ए, एक ग्लास में एक ग्लास पानी में एक चम्मच शक्कर था, दूसरे ग्लास में पानी में दस चम्मच शक्कर था, तो कंसंट्रेशन किसका ज्यादा हुआ? ऑब्वियसली किसका ज्यादा हुआ, जिसमें ज्यादा सॉल्यूट प्रेजेंट है। तो कंसंट्रेशन इसी प्रकार से होता है कि किसी का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है क्योंकि उसके अंदर जो सॉल्यूट होता है वो थोड़ा ज्यादा प्रेजेंट होता है, और किसी का कंसंट्रेशन कम होता है क्योंकि उसके अंदर जो सॉल्यूट होते हैं वो कम होते हैं। तो यही बस बेसिक चीज है, इससे ज्यादा आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं दोस्तों, क्योंकि ये सिंपल तरीके से याद रखोगे लाइफ टाइम के लिए याद रहेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि कंसंट्रेशन का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सारी चीजें उसमें होती है, तो ये चीज आपको डिटरमाइन करने में हेल्प करती है कंसंट्रेशन का मतलब, ठीक है। तो बेसिकली कंसंट्रेशन आपको क्या मिला इस चीज से समझ में क्या आया? कंसंट्रेशन के हिसाब से अगर मैं बात करूं कि कोई भी चीज का सॉल्यूशन, कोई भी चीज का सॉल्यूशन है, चाहे वो एक नींबू पानी हो, चाहे वो आपका शुगर का सॉल्यूशन हो, चाहे वो एक एसिड हो, चाहे वो बेस हो, तो हम बात कर रहे हैं एसिड की या फिर बेस की। यानी कि अगर कोई भी चीज एसिड है तो उसका अगर कॉन्सेंट्रेशन हमें डिटरमाइन करना है तो वह कैसे डिटरमाइन होगा कि कितना नंबर ऑफ ज्यादा से ज्यादा इसके अंदर H प्लस आयन प्रेजेंट है, क्योंकि एसिड है तो एसिड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, H प्लस प्रेजेंट होते हैं, हाइड्रोजन आयंस, ठीक है, वो प्रेजेंट होते हैं। तो जिसके अंदर हाइड्रोजन आयन ज्यादा रहेंगे वो एसिड का कंसंट्रेशन ज्यादा रहेगा, जिसके अंदर हाइड्रोजन आयन कम रहेंगे उस चीज का जो कंसंट्रेशन होगा वो कम होगा। सेम अप्लाई होता है बेस के ऊपर, तो बेस भी क्या होगा कि जिसका कंसंट्रेशन जो होगा दोस्तों, कंसंट्रेशन जिसमें जो बेस में OH माइनस जो होता है, OH माइनस आयन जो होता है जिसके वजह से वो बेस बनता है, तो अगर वो बहुत ज्यादा प्रेजेंट है तो समझ जाना कि उस बेस का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा, जिसके अंदर वो OH माइनस कम है तो उस चीज का जो बेसिसिटी होगा, जो बेस होगा वो क्या हो जाएगा, कमजोर होगा, जो कंसंट्रेशन होगा वो कम होगा, तो हम लोग बोलेंगे लो कॉन्सेंट्रेशन। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही स्वीट सा, सिंपल सा, इफेक्टिव टॉपिक था। ओके, अब एक छोटा सा टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं पीएच।
ठीक है, तो पीएच क्या होता है, कोई भी चीज का पीएच कैसे निकाला जाता है, नंबर कैसे चेंज होता है, लाइक वन से लेके सेवन क्या होता है, बेस होता है, एसिड होता है या फिर न्यूट्रल होता है, ये सभी चीज हम लोग को पढ़ना है दोस्तों। लेकिन हम पढ़ेंगे उसको आज नहीं, हम पढ़ेंगे उसको हमारे अगले लेक्चर में। तो आज का लेक्चर यहीं पे मैं समाप्त करता हूं दोस्तों इसी के साथ, और बहुत सारे टॉपिक्स आज हमने कवर किए हैं, लेकिन एक और लेक्चर लेकर आ जाऊंगा जल्द से जल्द, लेक्चर नंबर थ्री, उसमें जो बचे हुए टॉपिक्स है जिसको हम लोग बोलते हैं पीएच, कोई भी सोल्यूशन का, एसिड का या फिर बेस का पीएच क्या होता है, कैसे निकालते हैं पीएच और किस चीज से निकाला जाता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ध्यान से देखिएगा, अगला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.